हाय गाइस, तो आज के वीडियो में हम सॉल्व करेंगे और एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जो कि इक्वल रेक्टेंगल। यार क्वेश्चन का लिंक तुम्हें यहाँ से मिल जाएगा, तो लिंक ओपन करते हैं और देखते हैं क्या क्वेश्चन था। तो देखो क्वेश्चन कुछ इस तरह का गिवन है कि मुझे फोर एन स्टिक मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। फोर एन स्टिक अगर दिया है और सबका लेंथ मुझे यहाँ पे इनपुट में मिल जाएगा, और हमें क्या करना है, एन रेक्टेंगल क्रिएट करना है। ऑब्वियस है ना कि मुझे फोर एन अगर स्टिक मिला है तो एन रेक्टेंगल हम बना पाएंगे। और क्या क्या कंडीशन मुझे दिया गया है कि रेक्टेंगल का फोर स्टिक यूज करना होगा, कि चारों साइड के लिए एक एक स्टिक मुझे यूज करना होगा, एंड, uh, फोर साइड में अच्छा ऑपोजिट सेम होना चाहिए। यार रेक्टेंगल का तो ये तो ऑब्वियस हो गया ना कि हम अगर रेक्टेंगल बना रहे हैं तो ये चारों साइड तो सेम होना चाहिए। ये मैंने थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया, पर सेम होना चाहिए और हर एक एंगल ये 90 डिग्री का होना चाहिए, राइट एंगल एक होना चाहिए। और क्या दिया गया है, जो स्टिक मुझे मिला है फोर एन स्टिक, तो उनको एक ही स्टिक को मैं एक बार ही यूज कर सकता हूँ, ठीक है। Can be use in only one rectangle, एक ही बार में यूज कर सकता हूँ। ऐसे नहीं कि एक रेक्टेंगल मैंने क्रिएट किया फिर उसको तोड़ के और एक रेक्टेंगल कर दिया, ऐसे नहीं कर सकते। एक, एक स्टिक को लेके एक रेक्टेंगल में यूज कर सकते हैं। और क्या दिया गया है, जो स्टिक मेरे पास है ना, you can't break that, that stick और can't use that, use the full length, ठीक है। तो तुमने, आ, एक स्टिक को ब्रेक नहीं करना है, और अगर तुम्हें शॉर्ट पड़ रहा है तो मतलब ऐसे अगर हम कह लो टू टू फाइव थ्री, और इसको अगर मैं एक रेक्टेंगल बनाता हूँ तो मान लो टू टू यहाँ पे ले लिया और यहाँ पे थ्री यहाँ पे फाइव ले लिया, तो इसका जो ये पार्ट तो यूज नहीं हुआ ना, तो ऐसे हम नहीं कर सकते। दोनों जो कि स्टिक का लेंथ है वो पूरा यूज हो जाना चाहिए और हम किसी को ब्रेक नहीं कर सकते। ओके, तो हमें क्या करना है, your task is to say if it's possible to create exactly n rectangle. तो हमको ये बताना है कि ये जो स्टिक को लेके हम इक्वल एरिया का, इक्वल एरिया का जिसका एरिया सेम हो ऐसे रेक्टेंगल बना पा रहे या नहीं। अगर बना पा रहे तो ये प्रिंट करना होगा, जैसे यहाँ पे तो इसे क्या दिया है, अगर ये कुछ लेंथ मिला है मुझे, हर एक स्टिक का लेंथ, अगर इन लोगों को लेके दो रेक्टेंगल में बना सकता हूँ तो, तो मुझे ये प्रिंट करना है, नहीं तो नो, नो प्रिंट करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन तो बहुत ईजी सा था, तुम्हें समझ में आया होगा। तो यार डिस्कस करते हैं इसको, क्या होगा सोल्यूशन इसका। यार देखो मुझे फर्स्ट लाइन पे कुछ टेस्ट केस मिला है और सेकंड लाइन पे मुझे एन बता रहा है। एन क्या है, रेक्टेंगल, नंबर ऑफ रेक्टेंगल कितना बनेगा। अगर एन रेक्टेंगल वन है तो चार साइड मिलेगा मुझे, अगर टू है तो एट साइड मिलेगा, ठीक है। तो इसको लेके हमें ये देखना है कि हम इक्वल एरिया का रेक्टेंगल बना पा रहे हैं या नहीं। तो क्या क्या था हमें देखते हैं इसको, टेन Five two ten one one, एक वन यहाँ पे, वन एंड टू फाइव, ये कुछ लेंथ मुझे दे रखा है। तो लेंथ के लिए सेम होना चाहिए अपोजिट साइड, तो ये दोनों तो एक साइड बनेंगे, मतलब अपोजिट साइड बनेंगे, और ये दोनों मिलके एक अपोजिट साइड बनेंगे, ये दोनों मिल पेयर मिलके एक साइड बना पाएंगे, और ये दोनों मिलके एक पेयर बना पाएंगे। तो यार टेन एंड टेन ये दोनों एक साइड में, मतलब एक अपोजिट साइड में रह सकता है, और फाइव एंड फाइव ये दोनों मिलके और एक अपोजिट साइड बनाएंगे, ये टू एंड टू और ये वन वन, ठीक है। तो ये चारों पेयर में से मैं कोई भी दो पेयर लेके रेक्टेंगल बना सकता हूँ। जैसे कि टेन एंड फाइव को अगर मैं ले रहा हूँ तो टेन यहाँ पे आएगा, फाइव यहाँ पे आएगा, टेन यहाँ पे, फाइव यहाँ पे, तो टेन फाइव, तो इसका एरिया क्या बन जाएगा, five into ten equal to fifty बन जाएगा। और ये दो पेयर को लेके ऐसे ये बना सकता हूँ। तो ये चारों में से कोई भी पेयर लेके मैं बना सकता हूँ। पर यार मुझे क्या बनाना है, इक्वल एरिया वाला रेक्टेंगल बनाना है। तो ये चारों जो मेरा पेयर है कौन सा मुझे लेना सही रहेगा, यार देखते हैं इसको। तो देखो मैं मान लेता हूँ इसको एक रेक्टेंगल ऐसे बना रहा हूँ जिसका साइड है, एक साइड है मेरे पास ए और दूसरा साइड बी। ये थोड़ा इसको इसको हटा देते हैं तो रेक्टेंगल जैसा दिखेगा, ठीक है। तो ये कुछ मेरे पास रेक्टेंगल है जिसका एक साइड ए है और एक साइड बी है, मान लो। और एरिया क्या है यहाँ पे, ए इंटू बी, और मुझे सेम बनाना है, एक सेम एरिया का बनाना है रेक्टेंगल, पर ए एंड बी का वैल्यू चेंज करना है क्योंकि यहाँ पे अलग अलग मुझे वैल्यू मिलेगा। तो यार क्या कर सकते हैं, ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहा है ए इंटू बी। अगर इसको मैं इंक्रीज करूं और इसको भी इंक्रीज करूं तो मल्टीप्लाई होके दोनों बड़ा हो जाएंगे, और अगर मैं इसको डिक्रीज करूं इसको भी डिक्रीज करूं तो मल्टीप्लाई होकर छोटा हो जाएंगे। तो सेम रखने के लिए क्या होगा मुझे, अगर मैं एक को इंक्रीज कर रहा हूं एक को डिक्रीज करना पड़ेगा, ठीक है ना। अगर ए का वैल्यू मैं इंक्रीज कर रहा हूं तो बी का वैल्यू मुझे डिक्रीज करना पड़ेगा, तभी तो मेरा जो नया बनेगा वो मेरा बन पाएगा इक्वल एरिया का, ठीक है। और ये अगर मैं ए डैश बोलता हूँ और बी डैश बोलता हूँ तो यहाँ से क्या हमें मिला, ए को अगर बड़ा कर रहा हूँ तो बी को छोटा करना होगा, अगर ए को छोटा कर रहा हूँ तो बी को बड़ा करना होगा, ठीक है। और मुझे इक्वल कब मिल पाएगा, जब एक छोटा और एक बड़ा हो। तो इस केस में क्या बनेगा, ये दोनों को अगर मैं लेता हूँ और इसको थोड़ा बड़ा करके ये हो गया, इसको थोड़ा छोटा करके ये हो गया, ये दोनों मिलके सेम एरिया का रेक्टेंगल बना पाएंगे, ठीक है। ये बात तो समझ में आ गया। तो देखते हैं किसको किस तरह हम इसको अप्रोच करेंगे।
यार ये जो डाटा मिला है ना, हम इसको सॉर्ट कर देते हैं एक बार। क्यों सॉर्ट करेंगे? क्योंकि एक बड़ा एंड एक छोटा मुझे चाहिए रेक्टेंगल बनाने के लिए इक्वल एरिया का। और अगर मैं छोटा को थोड़ा बड़ा कर दूं या फिर बड़ा को एक छोटा कर दूं तो अब भी मुझे इक्वल एरिया का रेक्टेंगल मिल सकता है। तो यार इसको देखते हैं, सॉर्ट करूंगा अगर इसको तो क्या बन जाएगा, one one two two five five ten and ten. ये मिल गया मुझे सॉर्ट करने के बाद। तो इक्वल एरिया वाला कहाँ मिल पाएगा, या तो ये दोनों मिलके बनाएंगे, इसको थोड़ा बड़ा कर दो, इसको थोड़ा छोटा कर दो, तो ये दोनों मिलके, ये दोनों एंड ये दोनों, ये दोनों मिलके बनाना चाहिए, जो कि केस में ये हो रहा है। टेन इंटू वन यहाँ पे आ रहा है टेन, और टू इंटू फाइव यहाँ पे भी आ रहा है टेन, जो कि सेम है। तो ये केस में मुझे ये प्रिंट होना चाहिए, यस, है ना, ठीक है। तो अप्रोच क्या रहा हम हमारा, इसको तो पहले हम सॉर्ट कर देंगे और ये चेक करेंगे क्या ये लेंथ, हाँ और एक चेक करना होगा क्या ये रेक्टेंगल बना पाएंगे या नहीं। बनाने के लिए क्या होगा, ये दोनों सेम लेंथ का होना चाहिए, ये दोनों सेम लेंथ का होना चाहिए, ये दोनों सेम लेंथ का होना चाहिए और ये दोनों भी सेम लेंथ का होना चाहिए, तभी तो ये ऑपोजिट, ऑपोजिट वाला जो साइड था ये तो सेटिस्फाई होगा, है ना। तो इसको कैसे चेक करेंगे, एक तो हमने शॉर्ट कर दिए और यहाँ पे एक ले लेते हैं आई, और ये आई पॉइंट कर रहा है इसको, यहाँ से एक जे ले लेते हैं इसको, ठीक है। और ये चेक करेंगे क्या ये दोनों सेम है या ये दोनों सेम है। अगर ये दोनों सेम हो रहा है, ये दोनों एंड ये दोनों सेम हो रहा है, तब भी मेरा इक्वल रेक्टेंगल बन पाएगा। और यहाँ पे चेक करेंगे एरिया जो कि है मेरा टेन, और फिर इसको जे को ले आया मैं इधर और आई को ले आया मैंने इधर, और नेक्स्ट में क्या करेंगे, ये दोनों को ये दोनों को चेक करेंगे और एरिया यहाँ से फाइंड आउट करेंगे टेन। अगर ये प्रीवियस एरिया से सेम है तो मेरे आगे कंटिन्यू होगा, नहीं तो अगर सेम नहीं है तो यहाँ से कंटिन्यू नहीं करेंगे, क्योंकि मेरा आंसर तो मिल गया, ये इक्वल एरिया वाला नहीं हो सकता है, है ना। तो कैसे करेंगे एक, तो इतना तो पहले कर ही लेते हैं, बाद में आके यहाँ पे डिस्कस करेंगे, है ना। तो क्या मिलेगा मुझे, पहले टेस्ट केस मिलेगा, फिर एन मिलेगा एंड फोर एन का मुझे साइट मिलेगा। तो इसको पहले कर लेते हैं, ठीक है। तो पहले तो इंटीजर टेस्ट केस में उठा देता हूँ, t is equal to S C dot next int, ठीक है। तो टेस्ट केस में से मिल गया और एक वाइल लूप चला देते हैं जब तक ये टेस्ट केस माइनस माइनस करके ग्रेटर देन जीरो नहीं होता, ठीक है। और हर बार मुझे क्या मिलेगा, एन मिलेगा पहले, integer n equal to S C dot next int, ठीक है। अगर मुझे एन मिल गया उसके बाद क्या मिलेगा, फोर एन का साइट मिलेगा मुझे। तो एक आर ए बना देते हैं, एक आर ए बना देते हैं इंटीजर का, जो कि स्टोर करेगा न्यू इंट, पर यार देख लेते हैं कांस्टेंट क्या था, क्या ये इंटीजर में स्टोर हो पाएगा, क्या था कांस्टेंट यहाँ पे, यहाँ पे कुछ एक का value ten to the power four आ रहा था, तो मल्टीप्लाई होके टेन टू द पावर एट तक बना पाएंगे, तो इंटीजर में आ जाएगा, तो इंटीजर ही रखते हैं इसको, ठीक है। तो न्यू इंट बनाते हैं फोर एन का, क्योंकि फोर एन का साइट मुझे मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। और इसको इनपुट ले लेते हैं, और I equal to zero and I less than, I less than कहाँ तक, फोर एन तक, या तो एरिया एयर आर डॉट लेंथ तक ले लेते हैं, एंड आई प्लस प्लस, तो इतना बार मुझे मिलेगा और आर एम में स्टोर कर देता हूँ, I equal to S C dot next int, ठीक है यार, ये मिल गया मुझे। इसके बाद हम क्या डिसाइड किए थे करने के लिए, पहले इसको हम सॉर्ट कर देंगे, ठीक है। सॉर्ट करने के बाद फिर बाद में देखते हैं क्या करना होगा। तो आर एस डॉट सॉर्ट, मैंने R S dot sort use करके कर दिया आर ए को सॉर्ट, ठीक है। तो सॉर्ट करने के बाद ये कुछ इस तरह बन गया, one two one one two two five five ten ten, ठीक है। तो इसके बाद क्या कर चेक करेंगे, ये दोनों को चेक करेंगे, ये दोनों को चेक करेंगे। तो मैं आई यहाँ ले रहा हूँ और इसको मैं लेफ्ट बोल दे रहा हूँ क्योंकि आई तो मेरा यूज हो जाएगा, और इसको मैं राइट बोल रहा हूँ, ठीक है। तो राइट यहाँ पे है और लेफ्ट यहाँ पे, और हम चेक करेंगे left and left plus one, ये दोनों सेम है या नहीं, right and right plus one ये दोनों सेम है या नहीं। और ये राइट कैसे मिलेगा, पहले मुझे जीरो आना चाहिए, फिर जब दूसरे आइटरेशन पे यहाँ स्टार्ट होगा तो टू आना चाहिए, फिर दूस उसका बाद आइटरेशन पे यहाँ स्टार्ट होगा तो फोर आना चाहिए। तो ये क्या हो रहा है, टू आई को रिप्रेजेंट कर रहा है। आई का वैल्यू अगर जीरो लूँ तो पहले जीरो आएगा, वन लूँ तो टू आएगा, टू लूँ तो फोर आएगा। तो लेफ्ट कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, पहले तो चलाते हैं इसको। यार देखो किस कितना बार लूप चलाएंगे, जितना रेक्टेंगल मुझे फॉर्म करना है, है ना, और रेक्टेंगल कितना फॉर्म करना है, जितना एन मुझे मिला है। तो पहले तो चेक करते हैं इसको, I equal to zero, I less than n and I plus plus. तो इतना बार हम चेक करेंगे। और क्या चेक करेंगे, पहले तो एक लेफ्ट लेते हैं, इंटीजर लेफ्ट क्या हो जाएगा, लेफ्ट हो जाएगा टू इंटू आई, है ना। टू इंटू आई करेंगे तो ये जीरो टू ऐसे मिलता रहेगा, दो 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 पेयर में, यहाँ से दो दो पेयर में मिल गया। और यहाँ से मुझे ये चाहिए, तो ये पोजीशन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, फोर आई को कितना लेंथ है, आठ लेंथ है ना, तो फोर एन को रिप्रेजेंट कर रहा है ये। और यहाँ से मुझे दो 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 करके माइनस करना है, माइनस टू आई, दो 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 करके ये माइनस होता रहेगा। पर पहले क्या होगा, ये था एट, ठीक है, और आई का वैल्यू जीरो है तो माइनस जीरो, तो ये आ रहा है एट, पर मुझे चाहिए था सिक्स, तो मुझे दो और माइनस करना होगा। तो राइट कैसे डिफाइन करेंगे, four n minus two i minus minus two, क्योंकि दो मुझे और भी माइनस करना होगा क्योंकि आई जीरो से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो लेफ्ट हो गया, राइट क्या होगा, four n, four into n minus two into i, ये दो दो करके डिक्रीज होता रहेगा। और मुझे दो, क्योंकि आई जीरो से स्टार्ट हो रहा था इसलिए मैंने दो फिर से माइनस कर दिया। और इस केस में हम क्या करेंगे, ये दो को, ये दो को एंड ये दो को कंपेयर करेंगे। तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है left and left plus one, ये right and right plus one. So if R A का left and left plus one, if ये दोनों सेम नहीं है तो यहाँ से हम ब्रेक कर लेंगे, क्योंकि यहाँ से हम रेक्टेंगल नहीं बना पाएंगे। और आर ए का लेफ्ट प्लस वन, ये दोनों अगर सेम नहीं है, और किस केस में मुझे नहीं मिलेगा, अगर राइट दोनों सेम नहीं है तो आर ए का राइट अगर सेम नहीं है, आर ए का राइट प्लस वन, अगर ये दोनों साइड सेम नहीं है तो, तो हम बना ही नहीं पाएंगे रेक्टेंगल। और कौन सा केस होगा यार, जब मैं ये चेक कर रहा हूँ इसका एरिया अगर प्रीवियस एरिया से सेम नहीं हुआ, ठीक है ना, तो प्रीवियस एरिया पहले तो एक बना लेते हैं। एरिया कहाँ से आएगा, इसको इसको तुम मल्टीप्लाई कर लो, ये साइड एंड ये साइड को तुम मल्टीप्लाई कर लो तो एरिया भी मिल जाएगा। तो मैं पहले एक एरिया बना देता हूँ, area equal to R A का जीरो, ठीक है, आर ए का जीरो इंटू आर ए का R A dot length minus one, ठीक है, एरिया मेरा बन गया। और ये सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं, इसके लिए मैं एक बुलियन बना देता हूँ। यहाँ से बुलियन फ्लैग इक्वल टू, पहले तो मैंने ट्रू ले लेता, ठीक है। अगर ये केस में ये लेफ्ट राइट सेम ना हो, राइट लेफ्ट सेम ना हो, या फिर यहाँ पे जो एरिया बन रहा है, एरिया कैसे बनेगा, लेफ्ट यहाँ पे है, राइट यहाँ पे, ये दोनों को मल्टीप्लाई करके एरिया बनेगा। अगर मेरा I R A of left and R A of right ये दोनों मिलके, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं, ये दोनों मिलके अगर मेरा जो एरिया था उसके साथ सेम नहीं हो रहा है, नॉट इक्वल टू एरिया, तो ये केस में भी मुझे नो प्रिंट करना है। तो ये केस में मैं फ्लैग को क्या कर दूंगा, फॉल्स, एंड यहाँ से ब्रेक कर देंगे। ब्रेक क्यों करें, अगर एक ही एक बार नहीं हो रहा है तो आगे चेक करने का ज़रूरत ही नहीं है, है ना। हमें बताया गया था कि सारा का एरिया सेम हो रहा है, अगर एक का सेम नहीं हो रहा है तो, तो आंसर नो ही होगा। तो ये लूप जब खत्म होगा तो फ्लैग का वैल्यू चेंज हो जाएगा अगर मेरा कुछ कंडीशन नहीं सेटिस्फाई कर रहा है। तो यहाँ से चेक कर देंगे, अगर अभी भी मेरा फ्लैग ट्रू पड़ा है, इसका मीन्स ये सब कंडीशन को सेटिस्फाई कर दिया, तो system dot out dot print L N print कर देंगे हम यस, क्योंकि यस प्रिंट करने के लिए मुझे बोला गया था, ठीक है। अगर ये नहीं है तो फिर नो कर दो, एल्स नो प्रिंट कर दो, ठीक है। तो इसको रन करके देखते हैं क्या हुआ। एक्सेप्ट तो हो रहा है, ये कोड को लेके यहाँ पेस्ट करते हैं, सबमिट। काफ़ी इजी सा क्वेश्चन था, पर यहाँ से थोड़ा आइडिया मिल जाता है कि किस तरह क्वेश्चन यहाँ पे आता है, ठीक है। तो रन हो रहा है, टेस्ट केस टू एट एक्सेप्ट हो गया। तो यार उम्मीद करता हूँ कि इसका सोल्यूशन तुम्हें पसंद आया होगा। यार छोटा सा क्वेश्चन था, बस एरिया को कैलकुलेट करना था, एक बार हमने सॉर्ट कर दिया, उसके बाद एरिया बस कैलकुलेट हो गया। अगर सेम है तो येस एंड नो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।